नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi। आज और अभी आप पटना में मुलाकात कर सकते हैं। आज का दिन और पटना वालों के नाम हम करते हैं। पटना में मिलने के लिए आपको हमारे कार्यालय के दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करना होगा। नंबर है nine nine one zero two nine one eight five zero. इस नंबर पे आप व्हाट्सएप करिए और पटना में मिलने का समय सुनिश्चित कर सकते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं आज दिनांक 19 जनवरी का पूरे दिन का हाल, आज का ज्योतिष दिशा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। पौष माह शुक्ल पक्ष नौमी तिथि है आज। चंद्रमा मेष राशि में, नक्षत्र आज का रहेगा शुक्र का भरणी नक्षत्र, योग रहेगा साध्य। तदनुसार दिनांक 19 जनवरी दिन शुक्रवार। शुक्रवार को राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा, सुबह दस बजकर तीस मिनट से बारह बजे तक, और गोलिक काल का समय रहेगा सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक। राहुकाल नए और शुभ कामों के लिए पूरी तरह से त्याज्य होता है। गोलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम कर सकते हैं। हर काम आपके बनते चले जाएंगे, आप आगे बढ़ते रहेंगे। अब आइए जान लेते हैं आज के पूरे दिन का हाल, aaj ki bhawisyawani। मेष राशि, चंद्रमा है तो मेष में ही, आपकी ही राशि में है, लेकिन नक्षत्र द्वितीय और सप्तम का है। उतार चढ़ाव थोड़ा सा बढ़ेगा, सावधानी बरतने की आवश्यकता है। अकस्मात किसी मुश्किल में आ सकते हैं, पढ़ाई नहीं हो पाएगी, मामला आपके हाथ से बाहर जाएगा। व्यापार आपके लिए अनुकूल है, बिजनेस में किसी तरह की चिंता नहीं। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय आपके हिसाब से चलेगा। पार्टनरशिप को लेकर के थोड़ा सा नोक झोंक दिखता है। आज का दिन प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ नई शुरुआत का दिन कहा जाएगा। प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने वालों के लिए कुछ नया आरंभ आज कर सकते हैं। सरकारी क्षेत्र की स्थिति उतार चढ़ाव के साथ है, मानसिक परेशानी रहेगी, काम में मन कम लगेगा। दाम्पत्य जीवन इधर उधर की बातें परेशान करेंगी। परिवार में कई प्रकार से उतार चढ़ाव बढ़ रहा है। लव लाइफ बहुत अनुकूल है। हर कदम पर आपको शुभता मिलेगी। हर परेशानी से आप बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन डाइजेशन की दिक्कत, पेट की समस्या और किडनी की दिक्कत दिखाता है। प्रयोग क्या करना है? ओम हंग हनुमतये नमः। 21 बार बजरंग बली के इस मंत्र का जाप करें। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। वृषभ राशि, चंद्रमा आपके नक्षत्र भरणी नक्षत्र में है। भरणी नक्षत्र वृषभ में भी पड़ता है। मेष, भरणी नक्षत्र मेष में ही पड़ता है। कृतिका आता है वृषभ में। शुक्र का नक्षत्र है, मतलब वृषभ का स्वामी शुक्र है, इस हिसाब से मैंने बोला। तो पढ़ाई मैटर आज करेगी। द्वादश स्थान पे आपके चंद्रमा का प्रभाव है। शिक्षा में कई प्रकार से आपको उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ेगा। शिक्षा आज अधूरी रह जाएगी। व्यापार में स्थितियां आपके हिसाब से हैं। बिजनेस में आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। व्यापार में रिस्क लेंगे, उसका आपको पूरा लाभ मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए तनाव देगा। इधर उधर की बातें परेशान करेंगी। सोच समझ करके निर्णय लेना होगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति आपके हिसाब से चल रही है। गवर्नमेंट सेक्टर में थोड़ा सा मेहनत बढ़ाइएगा। दाम्पत्य जीवन परेशान कर सकता है। समझदारी का परिचय दें दाम्पत्य जीवन में, जिससे चीज़ें संतुलित रहें। लव लाइफ वृषभ राशि सकारात्मक है। परिस्थितियां आपके अनुसार हैं। चिंताओं से बाहर निकलें। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन किडनी की समस्या, पेट की समस्या और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए? प्रयोग के लिए आपको उल्टी हथेली पर गुलाब जल लेकर के अपने ऊपर छिड़काव करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, चंद्रमा आज द्वादशेश के नक्षत्र में है और पंचमेश के नक्षत्र में है, भरणी में।
और बैठे हैं एकादश भाव में। पढ़ाई के लिए आज आदर्श स्थिति है। शिक्षा में सब प्रकार से आपका संतुलन बना हुआ है। शिक्षा के क्षेत्र में कुछ बड़ा करने की चाह भी आज पूरी कर सकते हैं। व्यापार के मामले में एनर्जी लेवल कम रहने के कारण आज डलनेस रहेगा, बिजनेस कम फैलाव कर पाएंगे। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज ईश्वरीय कृपा देता है। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह का दोष नहीं, कोई परेशानी नहीं। सरकारी क्षेत्र कई तरह से आपको परेशान कर रहा है। दाम्पत्य जीवन संतुलन में है, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा है, हर कदम पर आपको लाभ दे रहा है। लव लाइफ अनुकूल है, सकारात्मक है, परेशानियों से बाहर निकल रहे हैं। स्वास्थ्य के मामले में ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकम युव बंधनान मृत्योः मुक्षीयमामृतात्। इस मंत्र का किस बार जाप करिए, स्वस्थ रहेंगे। आपको मैंने पहले ही उपाय बता दिया, स्वास्थ्य में विशेष जिससे समस्या ना आने पाए। शुभ रंग आज आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। कर्क राशि, चंद्रमा आए दसम भाव में। पढ़ाई के लिए आप पर आज ईश्वरीय कृपा है। शिक्षा में कोई चिंता की आवश्यकता नहीं। शिक्षा का क्षेत्र अवसर दे रहा है। व्यापार थोड़ा सा उतार चढ़ाव बढ़ाएगा, बिजनेस पर फोकस करने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया अवसर दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में हर कदम पर शुभता बनी हुई है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को साधने का प्रयास करना होगा। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल शुभ स्थितियों में है। हर परेशानी से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत, किडनी की समस्या, आंखों की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? ओम दुम दुर्गायै नमः। मां दुर्गा के इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत पचपन। सिंह राशि, चंद्रमा आज आपके नवमस्थ रहेंगे। पढ़ाई संतुलन में है, शिक्षा की चिंता नहीं है। व्यापार कुछ अच्छा और बड़ा अपने आप होगा। बिजनेस की स्थिति को संवारने में आप कामयाब होंगे।
प्राइवेट सेक्टर की स्थिति थोड़ा सा डामाडोल है, परेशानियां बढ़ सकती हैं, चिंताएं बढ़ जाएंगी। सरकारी क्षेत्र के को आज बैलेंस करने का प्रयास करें। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए अनुकूल हो सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल रहेगा, सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा। लव लाइफ थोड़ा सा टफ सिचुएशन में है, लव लाइफ को संतुलन में लाने का प्रयास करना होगा। आज एक दूसरे के प्रति अविश्वास न रखें। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज का दिन शुभ करने के लिए माथे पे चंदन लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत छप्पन, फिफ्टी सिक्स। कन्या राशि, स्थिति आज डामाडोल रहेगी। मामला आज आ, आपके हाथ से बाहर जा रहा है। हालांकि नक्षत्र भाग्येश का है, द्वितीयेश का है। चंद्रमा आज कन्या राशि वालों के अष्टम में है। पढ़ाई नहीं हो पाएगी, शिक्षा में बहुत उतार चढ़ाव बढ़ेगा। शिक्षा की स्थिति आज परेशान करने वाली है। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में हर कदम पर आपको लाभ होगा, अवसर अच्छे मिलेंगे, शुभता बनी हुई है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ इधर उधर की बातों से परेशानी दे रहा है। सरकारी क्षेत्र सकारात्मक है, गवर्नमेंट सेक्टर में लाभ हर कदम पर है। दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो पति पत्नी के बीच तालमेल सेट करने की आवश्यकता है। लव लाइफ थोड़ा सा उलझन देगा, परेशान कर सकता है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत, आंखों की समस्या और पेट की दिक्कत देगा। क्या उपाय करना है कन्या राशि वालों को? ओ तीन बार ओम का उच्चारण करें। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। तुला राशि, सातवें में आ गए चंद्रमा। पढ़ाई अनुकूल है, शिक्षा में चिंता की आवश्यकता नहीं है। कुछ अच्छा और सकारात्मक होगा। व्यापार परेशान कर सकता है, सावधानी बरतने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज मेहनत से भागना भारी पड़ेगा, बहुत शिद्दत से मेहनत करिएगा।
सरकारी क्षेत्र आपके लिए रास्ते खोलेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में सकारात्मक परिणाम मिलेगा। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति बहुत सकारात्मक परिणाम रहेगा, लाभ के अवसर रहेंगे। लव लाइफ थोड़ा सा टफ सिचुएशन में जा रहा है। लव लाइफ की स्थिति को बेहतर करने के लिए आगे बढ़ना होगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन डाइजेशन की समस्या और कमर दर्द की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर आज अपने कंठ पे शहद का तिलक लगाइए। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। वृश्चिक राशि, चंद्रमा आ गए छठे भाव में। पढ़ाई सकारात्मक है, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है, कुछ बड़ा हो रहा है। व्यापार में मामला हाथ से बाहर जाएगा, उतार चढ़ाव बढ़ेगा। प्राइवेट सेक्टर में तनाव अचानक से बढ़ रहा है। प्राइवेट सेक्टर को संवारने का प्रयास करिए। सरकारी क्षेत्र की स्थिति अपने आप शुभ हो रही है, तेजी से आगे बढ़ रही है। दाम्पत्य जीवन इम्बैलेंस सिचुएशन, छठे का चंद्रमा अचानक किसी परेशानी में पड़ सकते हैं। लव लाइफ बहुत सकारात्मक है, हर तरह से आपके लिए फेवरेबल है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो खांसी जुकाम की शिकायत, स्किन प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? अपने माथे पर शहद का तिलक लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत तिरपन। धनुराशि, पंचम में चंद्रमा का प्रभाव आज आपको शिक्षा के क्षेत्र में कुछ बड़ा करवा देगा। पढ़ाई के मामले में आज कुछ अच्छा कर लेंगे आप। व्यापार थोड़ा सा टफ है, बिजनेस पर कंसंट्रेट करें, फोकस करें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता अपने आप ला रहा है, मुश्किलों का हल निकल रहा है। सरकारी क्षेत्र तनाव भी दे रहा है और परेशान भी कर रहा है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति भावनात्मक कमी दिखेगी। धनुराशि, लव लाइफ मामला सेट है। आज कुछ नया प्रपोजल मिल सकता है। स्वास्थ्य के मामले में पुरानी समस्याएं कुछ उजागर होंगी। बीमारी, शुगर आदि की समस्या भी बढ़ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, कमर दर्द की शिकायत, आंखों की दिक्कत हो सकती है। धनुराशि, ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः का 21 बार जाप करिए। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत 55। मकर राशि, चौथे में चंद्रमा का संचरण एक नई शुरुआत के लिए काफ़ी है। शिक्षा बहुत अच्छी है। व्यापार आपके लिए अनुकूल है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ स्थितियां आपके लिए फेवरेबल हैं और कुछ आपके लिए परेशानी वाली हैं। सरकारी क्षेत्र हर कदम पर आपको लाभ दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ स्थिति अनोखे अंदाज में आगे बढ़ रही है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए अनुकूल रहेगा। पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा। सपोर्ट बढ़ा सकते हैं। लव लाइफ अचानक किसी मुश्किल में डाल रहा है। लव लाइफ को संभालने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन मकर राशि वालों को हार्ट संबंधी दिक्कत, सांस की दिक्कत, जुकाम बुखार की शिकायत हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज अपने माथे पर हल्दी का तिलक लगाइए। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। कुंभ राशि, तृतीय भाव में आपके चंद्रमा का प्रभाव है। पढ़ाई सो सो रहेगी, इधर उधर के कामों में व्यस्त रहेंगे, शिक्षा नहीं हो पाएगी। व्यापार अनुकूल रहेगा, बिजनेस में आपके लिए आज परेशान नहीं होना है। आज रिस्क लेंगे और उसका परिणाम मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ उतार चढ़ाव थोड़ा बहुत दिखेगा, लेकिन आप उसको बैलेंस कर सकते हैं। सरकारी क्षेत्र कुछ इधर उधर की बातों से आपको परेशान कर रहा है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। लव लाइफ को लेकर के सजगता अनिवार्य है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी जुकाम के साथ साथ कमर दर्द की शिकायत दे सकता है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर ओम विष्णवे नमः इस मंत्र का जाप करें। कुंभ राशि, शुभ रंग आपके लिए आज स्लेटी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। अंतिम राशि मीन, चंद्रमा आए द्वितीय भाव में।
पढ़ाई से ज़्यादा घुमाई पर ध्यान रहेगा, शिक्षा नहीं हो पाएगी आज। कुछ न कुछ इधर उधर आप उलझे रहेंगे, परेशान रहेंगे, पढ़ नहीं पाएंगे। व्यापार फिर भी ठीक है, बिजनेस में परेशान नहीं होना है, परिस्थितियां आपके अनुसार हैं। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को थोड़ा सा संवारने का प्रयास करना होगा, संतुलित करने का प्रयास करना होगा। नई नौकरी के लिए प्रयास सफल होगा। सरकारी क्षेत्र में थोड़ा उतार चढ़ाव बढ़ेगा। अचानक किसी ऐसी स्थिति में आ सकते हैं जो आपको परेशान करे। दाम्पत्य जीवन बहुत संतुलित है, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा। लव लाइफ अनुकूल अवसर दे रहा है। आज विवाह की चर्चा अवश्य करें। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी की शिकायत, किडनी की समस्या, पेट की दिक्कत दे सकता है। क्या उपाय करना है? आज मीन राशि वालों को अपने हाथों से किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। तो 19 तारीख के इस विस्तार के राशिफल के बाद, भविष्यवाणी के बाद अब चर्चा आज के सक्सेस की की। उल्टी हथेली पर तीन बूंद सामान्य जल में एक बूंद गुलाब जल मिलाइए। शुक्र का ध्यान करिए, भरणी नक्षत्र है आज। ओम शुम शुक्राय नमः कहते हुए अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए। आइए अब आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं आज का स्पेशल भाग्याक्षर। मेष, ग अक्षर, वृषभ, ध, मिथुन, पाक्षर, कर्क, सा, सिंह, वाक्षर, कन्या, म, तुला, याक्षर, वृश्चिक, ज, धनु, हाक्षर, मकर, भ, कुंभ, वाक्षर, मीन, सा। ये आपके शुभ भाग्याक्षर हैं। सादे चौकोर कागज में फटाफट लिखें, मून साइन के हिसाब से लिखें और अपने पास रख लें। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का स्पेशल आयुष्मान भव।
माँ दुर्गा को प्रणाम करते हुए अपने दिन का आरंभ करें, बड़ों के चरणों को छुएं। ऐसे लोग जिनका 19 जनवरी को जन्मदिन होता है, हार्दिक शुभकामनाएं। दो पीपल के पौधे अपने हाथों से लगा लीजिए। तीन बच्चों की पढ़ाई में मदद करिए और किसी मंदिर में जा करके एक माला गायत्री मंत्र का जाप करते हुए शिवलिंग पर अभिषेक करें, चाहे जिस चीज से। जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, किसी जरूरतमंद को खाना खिलाकर दो लोगों को कुछ धन दे दीजिए जरूरतमंदों को। किसी कन्या के विवाह में मदद करिए और माँ दुर्गा के मंदिर में एक ध्वजा, एक पताका चढ़ा दीजिए, पति पत्नी मिलकर करें। तो आज के अंक में इतना ही, हमें अनुमति दीजिएगा। आज और अभी आप हमसे पटना में मिल सकते हैं, कल परसों दो दिन रहेंगे हम रांची। रांची में मिलने के लिए कार्यालय के नंबर पर संपर्क करना तत्काल अनिवार्य है। रांची के बाद रायपुर, नागपुर और फिर लखनऊ। अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।